चोरा हा चोरा हा जीवन ऐसा चोरा हा एक सड़क शिक्षा के जिससे जीवन में उजिया रहा है चोरा हा चोरा हा चोरा हा चोरा हा बैहनों हमें आज सीखना है अक्षर सा और बड़ी ई क्या बात है मौसी कोई गाहक नहीं है किया अभी तक बनी नहीं कुई मौसी की दुकान चले है सैर की दुकानों की तर है नजर मत ही लगा मौसी अब तू ये दुकान बंध ही कर दे हरे क्यूँ खोटी बात मुझसे निकाले है फिर नाल दो आज चिठी चीज थी चीज तो बस परेम है ओक तेरे डाक के थेले में बंद है अगर परेम होता तो उसे डाक के थेले में बंद क्यूं करता अपने कंदे भी बिठा के नाला था अब चोटा पा लगना हैँ छे फुट्का गबरू ज़वान है वो तो है ही ले यहाँ लगान गुठा अरे भाया तो ठप तो दे ये ले मौसी पर मौसी तू पढ़ना क्यों नहीं सीख लेती बड़ा नाम होगा तेरा अरे भाईया मौसी का भतेरा नाम है वैसे उसकी तू चिंतमति करें हाँ ये ले मौसी पूरे साथ सो हैं और लिखा है कि हर महीने इतना ही भेजा करेगा अरे जुग जुग जीए तू मेरे बच्चे तो फिर कब बंद कर रही हो दुकान अब तो तू इस गाव में सबसे मालदार हो जाएगी मौसी कफ से कंगली हो गई भईया और तू क्या सूचता है ये पैसे मैं अपने उपर खरच करूंगी ना इन्हें तो मैं जमा करके रखूंगी अपने पर खरच ने करोगी ना बिलकुल ने भूल गया तू अरे मौसी ने तो एक धिला भी कपी ना लिया जब तीन तीन दिन खील भी उड़के मून आ गई मौसी ने जो कमाया वही खाया है अरे तू तो बुरा मान गई मौसी अरे भईया बुरा क्यों मानूंगी चलो बेंजी के पास पैसे देया हूं इसकूल जाने से पहले बंक में जमा करा देगी नहीं मौसी बैंक बैंक अरे वही तो कह रही हू भईया बंक बंक आँ देखो देखो ये बन गई एक छोटी सी सीड़ी और सीड़ी के डंड़ी अगर फैल जाए और एक लंबा डंड़ा तेड़ा मेड़ा हो जाए तो बन जाता है अक्षर सब एक बार फिर से देख ले ये बन गई सीड़ी और सीड़ी के डंड़े फैल गए हाँ डंडों से बन गया सब नमस्ते लो जी मैं आगे जाधा इंतुजार तु नहीं करना पड़ा न अच्छा आज हम लिखेंगे अक्षर सब ये एक लकी टेड़ी फिर बिंदी फिर दूम वाली लकी और अब एक लेटी हुई लकी खड़ा डंडा और उपर छत वाली लकीर है ना कितना असान एक बार फिर देखें ये टेड़ी लकीर बिंदी दूम वाली लकीर लेटी लकीर खड़ा डंडा और छत वाली लकी ये बन्यासा यहाँ साँ कुष्या मंगल मंगल मास्टर जी राम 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 आओ गजीटा क्या बात है मास्टर जी इसे पड़ दो किसकी चिठी है मेरी घरवा लिखी क्या वो पड़ी लिखी है जी हाँ, अभी आगे और पढ़ रही है तो तू क्यों नहीं पढ़ता रहे कब पढ़ू मास्टर जी सारा दिन मजूरी करके तो मुश्किल से रूखी सूखी जूटा पाऊं तुझे प्रणाम लिखा है और लिखती है यहाँ सब कुशल मंगल है मेरी पढ़ाई ठीक चल रही है गीता बहन जी मुझे बिल्कुल अपनी छोटी बहन की तरह रखती है मुझे काम करने से भी रोकती है मगर मेरा तो यह दिल करता है कि मैं उनको कुछ नहीं करने दूँ मैं उनको काम करने बिलकाम करती है और एक बात बताओं आजकल मैं उनसे कढ़ाई करना भी सीख रही है और जब पूरी कढ़ाई सीख लूँगी न तो तुम्हारे लिए एक कुर्टा काड़ूँगी खाली समय में मैं तोकरिया और पंखे बनाती है मुझे उससे कुछ पैसे भी मिल जाते हैं वो सब जमा हैं बहन जी मुझे कुछ खर्च करने नहीं देती है और भी बहुत कुछ लिखना था मगर कैसे लिखो तुमको कुई पढ़ना आता है तुम कुछ पढ़ लिख भी तू नहीं सकते इतना अच्छा होता ना अगर तुम पढ़ लिख सकते माजी के चरण मेरी और से छू लेने तुम्हारी कमला क्या सोचने लगे का सुटा मास्टर जी कोई ऐसी सूरत नहीं कि मैं भी पढ़ सकूं हाँ है बिल्कुल है फाद दिन में तुम मजोरी करते हो ना जी तो रात के स्कूल में जाया करो वो नहीं मास्टर जी जगा थोड़ी दूर है कोई चारकोस चारकोस चहँ आब हमाख़डव that वह रात का स्कूल मास्टर जी जी चारकोस तो कुछ भी नहीं हुए मैं तो बस दोड़ता हुआ पहुच जाया करूँगा यह एक है ना इसको जोड लगाकर तोड़ बरोड़ दो तो बन जाएगी बड़ी ए यह है एक और एक से बनी बड़ी ए लो मैं फिर आ गई अब मैं पते कौन सा अक्षर सिखाऊंगी अब सिखाऊंगी बड़ी ए लिखना बहुत ही आसान है घबराना नहीं चलो अब धाम लिखते हैं बड़ी ए यह बनाया छोटा सा डेंडा यह साब जैसी एक लगीर और यह साब की डुम उपर हजिया का फल और छक वाली लगीर समझ गई ना एक पर फिर लिखें बड़ी ए यह चोटा डेंडा साब जैसी लगीर साब की दुम उपर हजिया का फल और यह चत वाली लगीर में यहँग कोई लियां यहों ये दर्शन एक बहुत लंबा काइब Canal on और उपर से यह गाना वाना चक्कर क्या है भई ओए पंड़ता मैं ऐस बार ऐसी जगा गया सी जहां पाक के जाने के तूने कभी सपने वेख़्े होंगे मैंने अरे क्या बंबई गया था आहो बंबई अब तो लोकी उसे मुंबई कहते हैं जी बहुत वड़ा शहर जी उची उची बिल्डगा पगड़ी पकर कर ऊपर वेखना पड़ता है जी अच्छा जल्दी जल्दी बता तूने क्या क्या देखा वहाँ पर क्या क्या बता हूँ पंड़ता सबसे पहले तो गेट पे ओफ इंडिया देखा मुझे भी पता है जाग पुंजम जब भारत आये थे 1911 में उनके आने की याद में बनवाया गया था और उसका उधाटन हुआ था हाँ 1924 में आहो हाँ का मीजियम मरिन ड्राइव की सहर किती और पंड़ता चुपाट टीते पेल पूरिया खादी अरे वाँ समुद्र के किनारे बसा बहुत बड़ा शहर है यहां दूर दूर तक उची उची इमारती है जो अपने आप में एक मिसाल है कमाल की बात है कि इस शहर ने भारत के सभी कोनी के लोगों को आकरशित किया और वो यहां आकर बस गए इस शहर की चहल पहल बस देखते ही बनती है यहां शाम को चापाटी पर मेला सा लग जाता है फेल पूरी कच्छे नारियल का पानी और डूपते सूरच का मुहक नजारा दर्शन तुझे किसी प्रोडूसर ने हीरो बनने के लिए नहीं रोका गया है वे पंड़त वो क्या हमें हीरो बनाएंगे आसी तो बने बनाए हीरो आगे फिर मैंने सोचा पंड़त जे में हीरो बन गया तो तरमेंदर का क्या होगा वहां शूटिंग देखी थी आहो पुत्तर वेखी थी ओए पंड़त पेज़े छोटूनू बंबई क्यों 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 ओए तो बना बनाया हीरो आगा ने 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 वो चला गया तो तुझे खाना कॉन देगा दर्शन पसीना अर ये है पैसा कमाई कमाई आप देखी अक्षरसा और बड़ी इसे और क्या क्या बन सकता है क, आ, इ, काई म, आ, इ, माई न, आ, इ, नई का, म, आ, इ, कमाई इ, स, आ, इ, इसाई बेहनों हमें आज सीखना है अक्षर बा और रौ आ, इ, म, पाई है पहले तो घर आते ही तो रोटी मांगे था अब क्या हुआ अर्हां रोज साम को कहां चला जावे तू काम से जाता हूं मां कोई मजूरी मिलिये मजूरी समझ ले पर अम्मा इसके पैसे अभी नहीं बाद में मिलेंगे तब का फायदा तू कमला को नहीं लायरे जब यहां ओवे तो तू उसे भगा वे और जब चली जावे तो अब मैं उसे भगा रहा हूं चाने तुम दोनों ने कास हांट गांट के और वो चली गई चली गई तो चली गई अब मैं क्या करो उसकी चुटिया पकड़के घसीता वाला तेरा नाम भी तो घसीता है होगा पर मैं यह ना कर सकूँ जा जाके पाउं पढ़ जा उसके निरल जाच बे सरम कहीं का बस जिसमें बैटकर हम एक जगे से दूसरी जगे जाते हैं इसका एक पहिया और दर्वाजी के डंडे को पास पास रख दो तो बन जाता है अक्षर बस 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 लो मैं आगई जल्दी आई ना आज हम लिखेंगे अक्षर ब ये एक गोला ये खड़ा डंडा गोले का पेट काड़ दिया उपर छत वाली लकीत समझ आगया ना कितना असान है ये गोला ये डंडा पेट काड़ दिया और ये चत वाली लकीत ना जाएकि तंग मत करियो बेंजी को अच्छा गौरी दियार होगी कम्ला ये बेंजी आप साम तक तो लोटा होगी ना पूरी कोशिश करोगी कम्ला लेकिन देखना अब इसके कानों की पूरी जांश करानी है वैसे मैंने मौसे से कह दिया है तो डरना मत वुराद को आपक बेंजी मैं इसलिए थोड़ ना कह रहे थी कि मैं किसे से डरू हूँ डरती ना हूँ मैं बिल्कुल भी अरी क्या लिख रही है वो तो बेंजी आप जब घर से चली जाती हो ना तो दिल ना लगा है मेरा है मैं जानती हूँ ये मेरी छोटी सी बैसा बड़ी पहादूर है ल अरे नहीं हूँ बहुत जगें मेरे बस में से लिए तो फिर यहां की बैठी हूँ अरे जल्दी जाओ बेंजी ये बस निकल जाएगी और फिर बस निकल गई ना तो ये सोचले ना कि दो गुंदे के बाद मिलेगी हाँ चल बेटे अरे नहीं कमला अभी बहुत समय है बस के बेना गोरी किसे महा रख जो चलो ये लो शाबाज उता नहीं बिलकुल ना करना है जलो बेंजी अध्यालाओ जाना जल्दी आदे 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 अच्छा कमला चलो आच्छा कर दो दोरी करना हो जी हाँ मैं लेकिन आपको तो ऊपर देने तकी फोज़ दिए सारे इता, मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि तुम आओगी। यह बच्छी कौन है? यह, मेरी बेटी है पेटी? यह पेटी कैसी? फिल्हाल यह आपकी मरीज है क्या ना तो बेटा कमाना है? जा तो उस कमरे में जाओ शावर इता यह बच्छी बोलते है यह आदर्श एक हाथसे में इसकी आवास जाते रहे आवास जाते रहे? कैसे? पिछले साल की बात है एक देन बेटा बोलो, क्या हुआ, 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 क्या हु यह कभी नहीं बूली तुम्ही कब पता रगा यह बेचारी तो बेहोश हो गई थी कुछ लोग इसे उठाकर मेरे पास ले आए बलाओ जास गौवी यहाओ बड़ा कुछ जल्दी सर आजा बड़ा आप बड़ाओ इकना बड़ा बड़ाओ बड़ाओ माँ बोल सकति लोग बड़ाओ माँ माँ मुझे लोगा इस पेसी स्थिह कुछ चेक उलवाए और गट सीथित इस पेसिट अड़ेएag प्रेंच परादमार। सच पानो आदर्श, यह सुनकर मुझे बहुत ही धारस हुई तिकन इसके लिए तुम्हे बहुत नहीं करने होगी। कौरी ठीक हो जाए, इसके लिए मैं कुछ भी कर सकते हूँ अगर मैं कहूं कि तुम्हे रोज के लिए निकाना है तो इसके ठीक होने के लिए कर यह जरूरी है तो मुझे यह भी मन्सूर है समस्ता हूँ मैं तुम्हे कुछ एक्सरसाइजिस बदा दोगा नेक्स ताहिए और वो तुम इसके घर पर ही करा सकते हो यह कुछ दवाइन है फिलाँ यह दवाइन इसको देते हूँ अज़ा आएक अच्छा मैं चलू वह बंद नी कर जाएगी चलो मैं चलो अच्छा नमस्ते करो अच्छा यह है कढ़ाई वही जिसमें पकवान बनती हैं अगर इसका नीची वाला कुंडा बड़ा सा हो जाए और उपर वाला कुंडा सीरा हो जाए तो वह बन जाता है अक्षर रा जैसा एक बार फिर देखो कढ़ाई रा जैसी हाँ इसके नीची एक बिंदी भी होती है चोटी सी अगली बार जब कढ़ाई में पकवान बनाओ तो अक्षर रा को नहीं भूलना अरे अरे कहा चल दे अभी तो एक और अक्षर सीखेंगे अक्षर रा लिखें एक छोटा डंडा एक आधा गोला उसके बीच में और एक गोला नीचे बिंदी उपर छत वाली लकी समझा गया ना आसान है ना फिर लिखें ये छोटा डंडा आधा गोला साथ में एक और गोला छोटा सा नीचे बिंदी उपर छत वाली लकी बढ़ाई ब, ड, ई, बढ़ाई स, ई, ड, ई, सी, डी पीड़ी, ब, ई, ड, ई, पीड़ी बाढ़, ब, आ, ड, बाढ़ आओ देखी अक्षर ड का इस्तमाल और कहां हो सकता है का, ड, आ, ई, कढ़ाई पा, ड, आ, ई, पढ़ाई पाई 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 तो आप और खिर लृटीर को अधिए और आप पारॉब यह को बजय को जब हुआ जय को बगाई है फिर याद दिला दू कि अक्षर अढ़ा कैसे बना अक्षर अढ़ा बिल्कुल कढ़ाई जैसा जिसका एक कुंडा सीधा हो जाए और एक बड़ा बन जाए तो बन गया अढ़ा अब देखें कि ब कैसे बना बस का एक पहिया और डंडा साथ साथ रग दे तो बन गया ब क्यूं है ना कितना असान अक्षरों को समझना जीवन बर मेलत की रगर पे हमको चलते जाना है रा में शिक्षा दी चला के रा में शिक्षा दी चला के अपनी मंजिल पाना है यो ऱपा तूरा यो ना वा तूरा मो ना वा तूरा यॉरा तूरा